नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे आज हम आपको भारत के उन पाँच अद्भुत स्थानों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां रेलवे लाइन नहीं बिच्छी है भारतिय रेल दुनिया का चोथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है जो देश के कोने-कोने तक फैला हुआ है लेकिन कुछ ऐसे भी खूबसूरत और एतिहासिक जगहें हैं जो आज भी रेलवे स्टेशन के इंतजार में है तो चलिए इन पाच अनोखी स्थानों पर नजर डालते हैं जहां तक पहुँचने के लिए आपको रेल यात्रा का सुप नहीं मिल सकता अपनी अविश्वस नियस्वच्छता और प्राक्रितिक सुन्दरता के लिए जाना जाता है मेगाले यहां की हरी भरी पहाडिया, जरने और गुपाय पर्यटकों को आकरशित करते हैं लेकिन अभी तक यहां रेलवे लाइन नहीं पहुँची है पर्यटकों को यहां पहुँचने के लिए सड़क मार्ग का सहारा लेना पढ़ता है भारत चीन सीमा पर स्थित तवांग मट दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बौध मट है यह अपनी मनमोहत पहाडियों और एतिहासिक मेहत्व के लिए प्रसिद है मगर रेल नेट्वरक से दूर होने के कारण यहां तक पहुँचने के लिए या तो सड़क मार्ग का उप्योग करना पढ़ता है या फिर फ्लाइट लेनी पढ़ती है अपनी बरफीली पहाडियों और प्राकृतिक सुन्दर्ता के लिए मशहूर लेह पर्यटकों के बीच खासा पसंद किया जाता है बाइकर्स के लिए भी यह स्वर्ग से कम नहीं है लेकिन रेल्वे स्टेशन ना होने से ले तक पहुँचने के लिए सड़क या हवाई मार्गी ऑप्शन बचते हैं चार, मिरिक पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल की खूपसूरत हिल स्टेशन मिरिक अपनी प्राकृतिक सुंदर्ता और मीठे पानी की जील के लिए जानी जाती है यहाँ पर्यतन काफी फल्थ फूल रहा है लेकिन रेल संपर्क ना होने से पर्यतकों को सड़क या हवाई मार्ग से ही जाना पड़ता है पाँच, माजुली, असम ब्रह्मपुत्र नदी के बीच स्थित दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली अपनी असमिया संस्कृती और हैंडी क्राफ्ट के लिए प्रसिध है पर्यतन की दृष्टी से भी माजुली काफी महत्वपूर्ण है हाला कि रेल संपर्क ना होने से पर्यटकों को नदी या हवाई जहाज का सहारा लेना पढ़ता है तो दोस्तों ये थे भारत के पाँच ऐसे अद्वुत स्थान जहां रेल नहीं पहुंची अगर आप रुमांच और अनोखे अनुभवों की तलाश में हैं तो इन जगहों का दोरा जरूर करें हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर हाँ तो कृपया इससे लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद